मैं आज आप लोगों के लिए 2019 में GDP Solution लेकर आई हूं CS 614 का तो हमारे पस इसका जो आइडिया है हम वो आज आप से शियर केते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि आप लोगों को बिताते हैं कि आप लोग जीडिवी में चीडिंग कैसे करके उसे सम्मिट करवा सकते हैं और आप पाल्ले मैंकित कि कि इस डिस स्फ लिए इ candid sanct der में कि वे कि इस अजयन कि च्छिंगन का थे लोगर लोगों कि प्र ciao जा एक लिए, लो आजल सपने अन्मीशे ऱ्र लेका बांसियल ठोग भार् and hybrid systems parallel execution is sometime called parallelism parallelism simply express parallelism is the best idea of breaking down a task so that instead of one versus doing all of the work in a query many processes do part of the time of work at the same time an example of this is when four processes handle four different quarters in a year instead of one process handling all four queries by itself the improvement in performance can be quite high in this case data corresponding to these queries will be a portion a smaller and more manageable unit of an index of table this means what you can do is execution you can do another word you can do another word response response you can do another word you can do another word you can do another word execution execution ने तो जहाँ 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 जीडिवी में execution का वर्ड यूज होगा आप जो सिरे नम फरस्ट में लिखेंगा वह या बाकि में लिख दीजेगा अब रिस्पॉन्स है रिस्पॉन्स अगर एक तफ़ा है तो that's mean कोई इश्यू नहीं लेकिन अगर पूरे जीड करना है तो आप लोगोंने different wording यूज करनी है same wording यूज नहीं करनी आडिया चाहे आप लेले चाहे तो आप खूद कर सकते हैं चाहे आप अपने handout से देखके अपनी जीडिवी को solution निकाल सकते हैं दोस्तों आप लोगों को जैसे effective लगे आप अपने जीडिवी वैसे perform कर सकते ह आप लोगोंने अपना elements open करना है elements open करके पहले word के ओपर जीडिवी अपना type करना है सारा type करने के बाद आपने control all यानी control a उसे एक अठा प्रेस करना है control all यानी copy हो जाएगा सारी control all यानी तमाम select हो जाएगा और control c से copy करके आपने elements के उपर जब अपना जीडिवी पोस्ट करने लगेंगे तो आपने वहाँ पे control v दुबा के तमाम पोस्ट कर देना है पोस्ट होने के बाद आप में उधर submit कर देना है उसे submit करने के बाद आप चेक कर लीजएगा कि आप पजड़ी बिल्कु ठीक हो है जड़ी में कोई किसी किसम की mistake ना करें क्योंकि अगर आप लोग एक फ़र मिस्टेक करेंगे तो वो दुबार ठीक नहीं हो जगती जड़ी जो हमारे फ्रेंड्स वियू ग्रूप में हमारे एड है अगर उनी किसी सेर्मन को solution चाहिए हो तो अपनी question file पोस्ट किया करें और उस question file के उपर अपनी last answer or mention किया करें आपका बहुत शुक्याँ आप हमारे वीडियो को देखते हैं उन्हें like करते हैं दोस्तों जो लोग PHP HTML म बनवाना चाहते हैं हमने reasonable price for projects बना के दे रहे हैं kindly जो स्ट्रॉइन हमसे इस मामले में बात करने चाहते हैं वो हमारे वीडियो को join करें और हमारे चैनल की जो वीडियो हैं उनके लिंक्स आप दूसरे लोगों तक share किया करें ताके उनकी भी help हो सकी